बहुत मुश्किल होता है एक अपनी सबसे प्रतिनिधी रचना को चुनना या अपनी सबसे पसंदीदा रचना को चुनना लेकिन जो दिल के करीब सारी रचना है, उन मेंसे कोई एक के साथ मैं चाहूंगी कि आप लास्ट ज़र में झाहा था कि जब मैंने तारे जमी पर का गीत लिखा था मा तो मा पर उसके बाद मैंने काफी गीत लिखे अक्चुली लुका चुपी एक जिए वो भी है और निर्जा फिल्म में भी मैंने लिखा ऐसा क्यो मा तो सुना नहों आप जरूर सुने और अभी वि करता हूं बाबल फिर कभी सुनाएंगे यह जब गीत लिखा था तो आपने आपको तो याद होगा कि इसमें एक अंत्रा है कि जब भी कभी पापा मुझे जो जो जोर से जूला जूलाते है मां मेरी नजर ढूडे तुझे सोचू यही तु आके था में गीमा उन से मैं ये कहता नहीं पर सहम जाता हूं मां चेहरे पे आने देता नहीं दिल ही दिल में घबराता हूं मां तुझे सब है पता है नमा तुझे सब है पता मेरी मां अब ये इस पर मुझे काफी पत्र आते थे कि हम बाप लोग इतने बुरे नहीं होते हैं तो मैंने ये explore किया था मैं आपको exploration सुनाता हूं मैंने पिछले साल भी पढ़ा था लेकिन आग रहे था तो मैं पुनहें आपके लिए पढ़ो रहा हूं कि मां की तारीफ करते करते पता नहीं कब में पिता के विरुद्ध हो गया मा की तारीफ करते करते पता नहीं कब में पिता के विरुद्ध हो गया पिता के विरुद्ध कभी मैंने कुछ नहीं कहा पर मा की तारीफ में पिता के प्रती नाराज़गी खुद बहुद आ जाती है शायद क्या पिता का दोश पिता होना है या बुरुश होना या समर्थ होना मैं पिता के सामने ढीट हूँ मां के सामने शैतान हूँ मैं पिता के सामने चटान हूँ मां के सामने नदी मैं मां के लिए छुप जाता हूँ और पिता से छुपता हूँ मैं मां के लिए छुप जाता हूँ और पिता से छुपता हूँ मैं मा के सामने प्रश्ण की गुलाई हूँ और पिता के सामने उत्तर की नोक मैं मा के सामने प्रश्ण की गुलाई हूँ और पिता के सामने उत्तर की नोक मैं मा की गोत में समा जाता हूँ और पिता की गोत में तन कर बैठता हूँ पर पिता की फाइलों से गिरते कागजों पर मुझे कभी तरस नहीं आए मैंने कई बार सोचा है पिता से लंबा होने के बारे में पर मां से अपनी लंबाई कभी नहीं ना पी मैंने मां के बाल भी खीचे हैं कई बार जुझला कर चीखा हूँ मां पर पटके हैं पैर मैं विद्रोह करता रहा हूँ पिता की सत्ता के खिलाफ क्या मां का प्रजा होना उसे मेरे करीब लाता है क्या मैं ऐसा ही करता अगर मां की सत्ता होती क्या तब भी मैं उसे इसी तरह प्रेम करता या उसकी शक्ती सामने खड़ी होती और मैं फाइलों से कागज समेट रहा हूँ था